अगर कोई हमारे हाथ से हमारी उंगलियां काटने की कोशिश करे या हमारी भुजाओं से हमारी हथेली काटने की कोशिश करे तो किस तरह का कष्ट होगा आपको वही कश्ट पहुंचाया है चाइना ने हमें लदाक पर अपनी लालची नजरें गड़ा के और वहां हमारी सीमा का एक एक इंच बचाते हुए हमारे 20 जवान शहीद हो गए है क्या भूल पाएंगे आप उनकी माओं के आंसू उनकी विद्वाओं की चीखिया और उनके बच्चों के दिये बलिदान को क्या ये सोचना ठीक है कि सरहदों पे युद्ध होता है वो सिर्फ सरकार का होता है कि उसमें हमारा कोई योगदान नहीं है क्या हम भूल गए वो बक जब महात्मा गांदी जी ने कहा था अगर अंग्रेजों की रीड तोड़नी है भारत में उनके बनाय हुए हर उत्पादन का वहिशकार करना पड़ेगा तो क्या ये जरूरी नहीं है कि हम भी इस युद्ध में हिस्सा ले क्योंकि लदाक सिर्फ एक जमीन का टुकड़ा नहीं है भारत की असमीता का एक बहुत बड़ा हिस्सा है भारत की थेली है हम उसे किसी तरह से इस दुश्मनों के उनके गंदे इरादों में सफल नहीं होने दे सकते तो क्या हम लोगों को इसमें हिस्सा नहीं लेना चाहिए कि जो चाइनीज जितनी भी गोड्स है, जितने भी उनके प्राड़क्ट्स है, जिन भी कंपनीज में उनने इन्वेस्ट किया हुआ है उनसे उनको returns आते हैं, revenues आते हैं, organizations हैं, उन सब का वही शकार करें, ताकि वो उस संपत्ती से जो यहां से इंडिया से इकठी करके जाते हैं, उस संपत्ती से हतियार खरीद के हमारे सैनिकों के सीने छन्नी करते हैं, तो क्या हम इस इस युद में हम चाइना का साथ दे सकते हैं, आप इस युद में हिस्सा लेके भारत को जिताएंगे, जय हिंद।